जय हिंद दोस्तों, आशा करता हूँ आप सभी लोग बहुत ही अच्छे होंगे और तंदुरुस्त होंगे। तो दोस्तों आईटीआई वाले स्टूडेंट के लिए और डिप्लोमा वाले स्टूडेंट के लिए या जिन भी स्टूडेंट ने टेंथ के बाद जो है अपना अप्रेंटिस क्लियर कर रखा है, उनके लिए यहाँ पर परमानेंट वैकेंसी आ चुकी है। तो क्या क्राइटेरिया चाहिए या फिर आईटीआई वाले स्टूडेंट को किन ट्रेड को यहाँ पर मौका दिया, वो सारा कुछ जो है हम इस वीडियो के अंदर अच्छे से जानते हैं। तो ये दोस्तों यहाँ पे Mazagon Dock Shipbuilder limited है, जो कि आप अच्छे तरीके से जानते हैं। ये समरी होती है, ठीक है ना, उसके अंदर आपको काम करने का यहाँ पर मौका मिलता है, अच्छा एक्सपीरियंस मिलता है, ठीक है। और यहाँ पर अगर बात करें डॉकयार्ड रोड जो मुंबई के अंदर स्थित है, वहाँ पर आपकी जो यहाँ पर पोस्टिंग होगी। बाकी जैसे आप सेलेक्ट होते हैं वो आपका डिपार्टमेंट जो है तय करेगा कि आपको कहाँ पर पोस्टिंग दी जाएगी। लेकिन हंड्रेड और नाइन्टी नाइन परसेंट चांस यही है कि आपको जो डॉकयार्ड रोड है जो कि मुंबई में पड़ता है, वहाँ ही पर ही आपकी जो है पोस्टिंग होगी, ठीक है। तो यहाँ पर और सारे जो है आईटीआई की ट्रेडें हैं जो वो भी एक बार नज़र देख लेते हैं। तो यहाँ पर है चिपर ग्राइंडर है दोस्तों, कंपोजिट वेल्डर है, यहाँ पर इलेक्ट्रिकल क्रेन ऑपरेटर। यहाँ पे साथ साथ आप लोग वैकेंसी भी देखते चलिए, ठीक है। इलेक्ट्रीशियंस है, इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक है, ठीक है। कई सारे स्टूडेंट है जो कहते हैं इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक में वैकेंसी नहीं आती, यहाँ पर देख सकते हैं काफ़ी अच्छी वैकेंसी है, वो भी दस है और परमानेंट वैकेंसी है दोस्तों। फिटर आपका गैस कटर है, आ, हिंदी ट्रांसलेटर है, इसको छोड़ते हैं और आगे चलते हैं। ड्राफ्टमैन मैकेनिकल है, ड्राफ्टमैन इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक है दोस्तों, ठीक है। यहाँ पर और सारे भी ट्रेड हैं जो कि देख लीजिए। यहाँ पर मशीनिस्ट भी आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। मशीनिस्ट भी है आपका, ये स्टोर कीपर भी है ये आपका, ठीक है। और यहाँ पर देखिए कारपेंटर भी है, ठीक है। तो ये सारी कुछ जो है वैकेंसी है और काफ़ी अच्छी खासी परमानेंट वैकेंसी अगर दोस्तों हम देखने को मिलते हैं ना, तो इतने काफ़ी होते हैं, बहुत ज़्यादा होते हैं, ठीक है। इतने निकल जाए वही बहुत है, क्योंकि ज़्यादातर जो वैकेंसी और टू वैकेंसी वन वैकेंसी है, कम से कम यहाँ पर इतनी अच्छी खासी तो वैकेंसी है दोस्तों, ठीक है। तो आगे चलते हैं और क्वालिफिकेशन वगैरह जानते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले बात करते हैं चिपर ग्राइंडर में। तो यहाँ पर देखिए आपको क्या चाहिए दोस्तों, आपको अप्रेंटिस क्लियर होनी चाहिए, any trade have the work in ship builder industry chipper grinder से, ठीक है ना। तो यहाँ पर आपका अप्रेंटिस क्लियर होनी चाहिए चिपर ग्राइंडर में, ठीक है ना। आ, दूसरा बात करते हैं कंपो कंपोजिट वेल्डर की। यहाँ पर देखिए आपको क्या चाहिए दोस्तों, यहाँ पर कैंडिडेट जो है अप्रेंटिस आपका क्लियर होना चाहिए, ठीक है। चाहे आपका टिग वेल्डर, टिग वेल्डिंग हो, MIG welder, structure welder, welder pipe and pressure वैसे या एडवांस वेल्डर में आपका अप्रेंटिस क्लियर होनी चाहिए, तो इसके अंदर आप एलिजिबल हो, ठीक है ना। यानी कि कई सारे स्टूडेंट ऐसे भी होते हैं जो टेंथ के बाद जो है अप्रेंटिस करते हैं, ठीक है, तो वो भी यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, I T I ज़रूरी नहीं है, ठीक है ना। तो ये चीज़ें हैं। आगे चलते हैं दोस्तों, यहाँ पर इलेक्ट्रीशियंस की अगर बात करें, इलेक्ट्रीशियंस को क्या है, यहाँ पर सिर्फ अप्रेंटिस क्लियर होनी चाहिए आपका। इलेक्ट्रीशियंस से अगर आपने अप्रेंटिस क्लियर कर रखी है तो इसके अंदर आप एलिजिबल हैं, चाहे आप आईटीआई आपने क्लियर किया है या नहीं किया है। वैसे तो आईटीआई वाले तो यहाँ पर अप्लाई करेंगे अगर आपने आईटीआई कर रखा है और आपने अप्रेंटिस कर रखी है, ठीक है। आगे चलते हैं दोस्तों, इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक का भी यहाँ पर देख सकते हैं क्या क्या है। इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक में भी आपका अप्रेंटिस क्लियर होनी चाहिए, चाहे वो mechanic radio and radar aircraft में या mechanic television, video mechanic cum operator electronic, इन सब चीज़ों से अगर आपने जो है अप्रेंटिस कर रखा है तो आप जो है इसके अंदर अप्लाई। यहाँ पर बाकायदा यहाँ पर दिखाया हुआ है कि आपको इस इसमें जो है आपने अप्रेंटिस कर रखा है तभी इसके अंदर आप अप्लाई करेंगे, ठीक है। क्योंकि बाद में जो है काफ़ी सारे बच्चे होते हैं जिनका फॉर्म भी रिजेक्ट होता है, वो ये सारे को नोटिस नहीं करते और नहीं देखते हैं। फिटर की अगर बात करें दोस्तों, फिटर के अंदर भी आपका यही है कि फिटर जो है यहाँ पर मरीन इंजीनियर, फिटर, शिपराइट है, ठीक है, शिपराइट है, सॉरी है, शिपराइट स्टील, और इन सब चीज़ों में अगर mdl से भी अगर आपने यहाँ पर जो है अगर आपने अप्रेंटिस क्लियर कर रखा है तो इसके अंदर जो है आप अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों। आगे चलते हैं, यहाँ पर गैस कटर है, गैस कटर में भी आप लोग देख लीजिएगा, इन सब चीज़ों में आपको अप्रेंटिस अगर आपने क्लियर कर रखा है तो यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। आगे चलते हैं दोस्तों, और यहाँ पर डॉक्टर मैकेनिक का भी देख सकते हैं, यहाँ पर वही चीज़ें मांगी है। अप्रेंटिस तो दोस्तों मांगते हैं, इसीलिए कहते हैं ना अप्रेंटिस कितनी ज़रूरी है, तो ये चीज़ें हैं दोस्तों। यहाँ पर और भी देख लीजिए, यहाँ पर इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक है, इसके अंदर भी देखिए, इन सब चीज़ों में जो है आपने अगर अप्रेंटिस क्लियर कर रखा है तो इसके अंदर अप्लाई कर सकते हो, ठीक है ना। आगे यहाँ पर जो है मशीनिस्ट का भी है, क्योंकि आईटीआई का एक ट्रेड मशीनिस्ट भी है, तो यहाँ पर देख सकते हैं आपने, अगर आपने मशीनिस्ट या मशीनिस्ट ग्राइंडर से अगर आपने अप्रेंटिस कर रखा है तो इसके अंदर अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों। काफ़ी अच्छी वैकेंसी है, ठीक है ना। तो ये सारी जो है आपकी ट्रेड हैं, काफ़ी अच्छी ट्रेड है, ठीक है। चाहे वो आईटीआई की बात करें या अगर आप टेंथ के बाद भी अगर आपने अप्रेंटिस कर रखा है तब भी आप इसके अंदर अप्लाई कर सकते हैं। अगर यहाँ पर बात करें वुड वर्क टेक्नीशियंस की, जो कि आपका कारपेंटर से या फिर शिप राइट से अगर आपने जो अप्रेंटिस कर रखा है तो यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। आगे चलते और इन्फॉर्म दोस्तों, इसका जो है मैं डिस्क्रिप्शन में आपको जो है लिंक दे दूंगा, वहाँ से आप लोग अप्लाई कर सकते हो। अप्लाई करने के लिए यहाँ पर तीन सौ जो है चौवन रुपये लगेगा, जो कि जनरल और ओबीसी वालों के लिए है, ठीक है ना। आगे यहाँ पर चलते हैं दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ पर इन्होंने ग्रुप बना रखा है, जैसे मशीनिस्ट, कंपोजिट वेल्डर और ये है मिलराइट मैकेनिक का, तो इन सब का इन्होंने ग्रुप बना रखा है, ठीक है ना। तो ये देख लीजिए, यहाँ पर ये भी ये सारा कुछ जो है देख लीजिएगा कि एक्सपीरियंस है आपके पास, तो ये सारे जो है वेटेज आपको मिलेंगे, ठीक है। आगे चलते हैं, और भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर सैलरी स्ट्रक्चर भी आप लोग देख लीजिएगा, और किस किस ग्रेड वन के लिए जो है क्या क्या आपको सैलरी दी जाएगी वो भी यहाँ पर बता रखा है सफ़ा सफ़ा, ठीक है। यहाँ पे एज लिमिट की बात करें, जैसे कि आपने थंबनेल में देख लिया होगा, अट्ठारह साल से लेकर जो है अड़तीस ईयर तक का जो है यहाँ पर मौका दिया गया है। बाकी अगर जो भी student S C, S T, O B C या पी डब्ल्यू है, उनको जो भी गवर्नमेंट की तरफ से रिजर्वेशन मिलता है वो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। यहाँ पर बाकायदा बता रखा है एज रिलैक्सेशन, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग देख लीजिएगा कितनी मिलती है, ठीक है।
आगे चलते हैं दोस्तों, तो यहाँ पर सिलेक्शन प्रोसेस का बारे में बता रखा है <coughs> सॉरी। तो यहाँ पर आपका रिटन टेस्ट होगा, फिर आपका स्किल टेस्ट होगा, फिर आपका डीएवी होगा, ठीक है ना। तो ये सारा कुछ है दोस्तों, ये सारा कुछ आप लोग देख लीजिएगा कि जो आपका रिटन टेस्ट होगा तो उसके अंदर कितने मार्क्स के जो है कितने नंबर पूछे जाएंगे और ये क्या क्या सारा कुछ जो है यहाँ पर दिया हुआ है, ठीक है, कि कितने आपके एग्ज़ाम होंगे, कितने नंबर के होंगे, क्या क्या होगा। फिर रिटन टेस्ट एक्सपीरियंस के बारे में ये सारा कुछ जो है यहाँ पर दे रखा है, तो वो आप लोग देख लीजिएगा। फिर वेरिफिकेशन ऑफ ओरिजिनल डॉक्यूमेंट होगा, ठीक है, तो सारा कुछ देख कर अगर आपका सही कुछ होता है तो फिर आपको जो है यहाँ पर पोस्टिंग दे दी जाएगी, ठीक है। लेकिन उससे पहले आपका जो है रिटन एग्ज़ाम होगा दोस्तों, ठीक है। बाकी जिस भी स्टूडेंट को किसी तरीके से भी डाउट हो कमेंट में ज़रूर मेंशन कीजिएगा। बाकी मैंने डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम का चैनल का लिंक दिया है, वहाँ पर ज़रूर आप लोग जो है वहाँ पर मुझसे जुड़िएगा, वहाँ पर मैं नोटिफिकेशन वगैरह जो है सेंड करता हूँ। इसका जो लास्ट डेट है दोस्तों वो है आपका दिसंबर, ठीक है ना, चौबीस दिसंबर, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों अगर हमारी वीडियो पसंद आई होगी, और वीडियो पसंद आएगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।